पेट बाइट टाउन में दोस्तों आपका स्वागत है दोस्तों आज हम जानेंगे फिडोन, शीप, गोट के बारे में कि ये जो फिडोन है एक तरह से पेलेट फॉम में आता है तो ये बक्रियों में क्या-क्या फायदे करता है इसको देने से बक्रियों में क्या फायदा होते है और साथ में जो छोटे किड हैं उनमें क्या फायदे होते हैं और उसकी डोज क्या रहती है प्रिग्रेंसी सेफ है या नहीं है तो दोस्तों सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आकिन के बटन को भी दबा दीजिए तो आए दोस्तों शुरू करते हैं फिडौन दोस्तों है यह विरवेक कमpany का आता है और इसके उपर फिडौन शीप गोट लिखा होता है अगर दोस्तों इस पैकट को आपने करके देखेंगे तो अपने जो अपने को इसकेंधर कहा है कि पेलेट फों में अपने को एपने को इ spit on मिलता है एक तुझ तरह से चो बुझिया मिलते हैं तो उस्तरह से यह अपने को मिलेगा और जहां तक अपन बात करते हैं कि जो पशुपालक भाई जो गोट फार्मिंग करना चारे हैं या गोट फार्मिंग कर रहे हैं और वहाँ पे अच्छा जो पूड़क्शन लेना चारे हैं तो वहाँ पे क्या है कि इसका बहुत ही अच्छा उप्योग है बहुत ही फाइदे मन्द है जैसे कि मैं बता रहा हूँ कि जहां पे लगता है कि जो चोटे जो बकरी के बच्चे हैं मेमने हैं या भेड के बच्चे हैं उनको जल्दी ग्रोथ करने के लिए जल्दी उनको बड़ा करने के लिए ग्रोथिंग के लिए उनका वेट गेन करने के लिए भी अपन इसको दे सक जिसी वेड़े करता है और साथ ही कहा है कि जो feed intake है उसमें improve करता है digestion system है तो उसमें भी improve करता है जो जानवर को है भूक लगाता है जिसकी वेसे कहा है कि जानवर जो जितना खाएगा उसके शरीर में उसके लगेगा तो ये भी इसका अच्छा जो रोल रेता है और दोस्तों जहां पर लगता है कि भेड़ है बकरी है या उनके बच्चे है अच्छी growth नहीं कर पा रहे है तो उनका weight gain नहीं हो रहा है weight नहीं बढ़ रहा है उसकी age तो काफी हो गई है साल के आसपास हो गए है पर उनका weight नहीं हो रहा है मेमनों का तो वहां पर क्या है कि weight gain करने के लिए भी दोस्तों अपन feed on ship boat को अपन दे सकते हैं और साथ ही साथ क्या है कि जो भेड़ बकरी उनके बच्चों के अच्छे स्वास्ते के लिए भी अपन routine में भी दोस्तों इसको दे सकते हैं और जहां पर क्या है कि infertility के समस्चा हो बेड़ और बकरी में जहां पर जो बेड़ बकरी हीट में नहीं आरी हो या वो conceive नहीं कर पा तो वहां पर भी इसके अच्छे result रहते हैं अपन उसको दे सकते हैं पश्वों में जो भेड़बकरियों में जो किड है उनमें क्या है की रोग परतिरुदग शम्ता दोस्तों बढ़ाता है इसको देने से इनके जो शूरिर के अंदर जो immunity power है वो बढ़ती है बेड़बकरियों को देने से क्या है कि जो skin coat है वो healthy रहता है उनके जो खुर है वो भी healthy रहते हैं और साथ ही दोस्तों यह क्या है कि जहां पर कभी कभी देखते हैं कि भेड़ बक्रियों में जो नर जो मेंडे होते हैं या जो बक्रे होते हैं उनमें कभी कभी कैलकुलाई की जो पत्री की समस्या होती है तो वो समस्या उनमें आ जाती है तो इसको देने से क्या है कि वो समस्या भी avoid हो जाती है उन समस्याओं को भी दूर करता है जहां पर पत्री बनने के chances जादा रहते हैं तो दोस्तों इस तरह से यह क्या है कि जो फिडोन शीपेंड गोट है यह जो पैलेट फोम में हैं बहुत ही अच्छा है अगर आप गोट फार्मिंग कर रहे हैं तो वहां पे आप इसको जो रेगुलर देते रहें और इसकी जो डोज है वो भी कोई जादा नहीं है मैं आपको डोज भी इसकी बता दूँगा तो एक तरह से क्या है कि यह जो बकरियों में बेड बकरियों में healthy pregnancy, healthy kids और healthy जो गोट्स के लिए बहुत ही अच्छा है यह तीनों तरह से यह बहुत अच्छा ही वर्क करेगा दोस्तों जातक इसके डोज की बात करते हैं दो मन्त के जो kids हैं उनको नहीं देना है दो मन्त के उपर के जो बकरियों बेड के बच्चे हैं उनको देना है और adult को अपन दे ही सकते हैं जहां तक अपने kids की डोज की बात करें तो उनको अपन 10 ग्राम daily देना है और एडल्ट की जहां तक बात करते हैं तो वहां पे अपन 20-30 ग्राम तक अपन डोज दे सकते हैं तो दोस्तों ये तो है इसकी डोज